चलिए तो अब हम लोग प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन में सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो हम लोग के पास ये रहा क्वेश्चन नंबर वन। तो सबसे पहले इसमें रिक्वायरमेंट क्या है सम्स में ये समझेंगे एंड उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे बनाना। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर वन में आ जाइए, ये रहा। इसमें देखिए सबसे पहले रिक्वायरमेंट में क्या बोला, you are required to find out the value of material purchase. तो हम लोग को सबसे पहले निकालना है मटेरियल परचेज का वैल्यू एंड उसके बाद सेकंड वाले पॉइंट में क्या बोला, तो सेकंड वाले में prepare cost statement showing the various element of cost and also the profit earn. तो हम लोग को कॉस्ट एलिमेंट मतलब Cost Sheet भी बनाना है जिसमें जिसमें वेरियस एलिमेंट ऑफ कॉस्ट मतलब जो हम लोग के पास कॉस्ट का हेड होता था वो भी दिखाना है और प्लस में मटेरियल परचेज कितना होगा वो भी हम लोग को इस सम्स में निकालना है। तो चलिए ये हम लोग के पास रहा रिक्वायरमेंट में। अब सम्स में क्या दे रखा हुआ है ये हम लोग सबसे पहले देखेंगे। तो, तो देखिए यहाँ पे सम्स में क्या बोला, the books of Adarsh manufacturing company present the following data for the month of April 2020। तो हम लोग के पास अप्रैल 2020 का डेटा दे रखा हुआ है जिसमें direct labour cost 17,500 being 175% of works overhead. तो यहाँ पे डायरेक्ट लेबर कॉस्ट हम लोग का दे रखा हुआ है और जो 175% ऑफ वर्क ओवरहेड है मतलब जितना वर्क ओवरहेड होगा उसका 175% क्या है, तो यहाँ पे हम लोग के पास दे रखा हुआ है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। ठीक है, तो ये हम लोग के पास इन्फॉर्मेशन दे रखा हुआ है। इससे हम लोग को निकल के देखिए डायरेक्ट लेबर तो हम लोग के पास दे रखा हुआ है, इससे हम लोग को वर्क ओवरहेड भी सम्स में निकल के आ जाएगा। उसके बाद बोला यहाँ पे cost of goods sold excluding administrative expense, तो हम लोग के पास सीओजीएस कितना दे रखा हुआ है, तो ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का। उसके बाद सम्स में क्या दे रखा हुआ है, यहाँ पे हम लोग के पास स्टॉक दे रखा हुआ है जिसमें inventory accounts show the following opening and closing balances, जिसमें रॉ मटेरियल का स्टॉक है, डब्ल्यू आई बी का है। उसके बाद हम लोग के पास फिनिश गुड्स का तीनों का स्टॉक सम्स में दे रखा हुआ है। आगे सम्स में सेलिंग एक्सपेंस है, उसके बाद यहाँ पे जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस है, उसके बाद यहाँ पे सेल्स फॉर द मंथ ये हम लोग के पास सम्स में दे रखा हुआ है। तो इससे हम लोग डायरेक्ट Cost Sheet बनाएंगे एंड जिस जो एलिमेंट इसमें नहीं दे रखा होगा वो हम लोग को खुद ही निकल के आ जाएगा। तो चलिए आ जाइए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आ जाइए सबसे पहले, तो यहाँ पे इलस्ट्रे क्वेश्चन नंबर वन है प्रैक्टिकल क्वेश्चन पार्ट का, या क्वेश्चन नंबर ये हम लोग का वन दे रखा है। तो चलिए हम लोग इसमें Cost Sheet बनाएंगे। तो आ जाइए Cost Sheet बनाते हैं। Cost Sheet यहाँ पे रुपीज आ गया और एक यहाँ पे भी अमाउंट का कॉलम बना दे रहे हैं। इसमें raw material purchase, raw material का स्टॉक दे रखा हुआ है। तो सबसे पहले जब भी हम लोग निकालते थे रॉ मटेरियल कंज्यूम निकालते थे तो वो किस तरह से निकालते थे, तो हम लोग का होता था opening stock of raw material, इसमें हम लोग परचेज को ऐड करते थे, यहाँ पे परचेज को हम लोग ऐड करेंगे, माइनस क्या करते थे, तो यहाँ पे माइनस करते थे closing stock of रॉ मटेरियल। तो ये हम लोग के पास सम्स में दे रखा हुआ, ओपनिंग स्टॉक कितना दे रखा हुआ है, तो ये रहा हम लोग के पास ओपनिंग स्टॉक 8000 और क्लोजिंग स्टॉक हम लोग के पास 10,600 दे रखा हुआ है। तो यहाँ पे 8000 ऐड हो जाएगा और माइनस कितना होगा, तो thirteen thousand and six, sorry ten thousand and six hundred. तो ये हम लोग के पास माइनस आ जाएगा। तो ये माइनस करने के बाद जो भी हम लोग का अमाउंट होगा वो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा रॉ मटेरियल कंज्यूम का हम लोग के पास अमाउंट आ जाएगा। इसके बाद हम लोग के पास डायरेक्ट लेबर कॉस्ट कितना रखा है, तो 17,500। तो यहाँ आ जाएगा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट जो है 17,500, ये हम लोग के पास आ गया 17,500। तो उसके बाद हम लोग के पास सम्स में वर्क ओवरहेड के बारे में बोला, फिर हम लोग के पास एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड को छोड़ करके COGS दे रखा हुआ है, और तो हम लोग के पास कुछ एक्सपेंसेस जैसे सेलिंग सेलिंग एक्सपेंस है, फिर जनरल एक्सपेंस है, जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस है, और यहाँ पर सेल्स हम लोग के पास दे रखा हुआ है। तो चलिए एक बार हम लोग पहले फॉर्मेट बना लेते हैं, एंड फॉर्मेट बनाने के बाद जो भी उसमें से आइटम दे रखा होगा वो लिख देंगे, और जो नहीं दे रखा होगा वो हम लोग बैलेंसिंग फिगर या जैसे भी होगा वो हम लोग निकालेंगे। तो देखिए डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है, डायरेक्ट एक्सपेंस के बारे में कुछ भी नहीं बोला, तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा, तो ये हम लोग के पास आ जाएगा प्राइम कॉस्ट, जो भी अमाउंट होगा वो हम लोग के पास क्या आ जाएगा प्राइम कॉस्ट। फिर प्राइम कॉस्ट में हम लोग क्या करते थे, वर्क या फैक्ट्री कॉस्ट को हम लोग ओवरहेड को ऐड करते थे, तो यहाँ पे वर्क या फैक्ट्री ओवरहेड को हम लोग ऐड करते थे। इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या दे रखा हुआ है कि 175%, यहाँ पे क्या बोला था सम्स में कि यहाँ बीइंग 175% ऑफ वर्क ओवरहेड, तो वर्क ओवरहेड जितना होगा उसका 175% हम लोग को दे रखा हुआ है कितना, तो 17,500। तो वर्क ओवरहेड हम लोग मानते हैं कितना परसेंट है, 100% है, और यहाँ पे 175% का हम लोग को वैल्यू दे रखा हुआ है जो कितना है 17,500। तो ये आ जाएगा 17,500। इससे हम लोग क्या क्या निकल के आ गया, तो इससे हम लोग का वर्क या फैक्ट्री ओवरहेड निकल के आ चुका है। तो यहाँ पे 17,500 into hundred divide by one seventy five, तो ये हम लोग के पास कितना आ गया, तो ये हम लोग के पास आ गया 10,000 का। तो यहाँ पे वर्क या फैक्ट्री ओवरहेड आ गया। देखिए हम लोग के पास मास्टर फॉर्मूला था ना, जिसको हम लोग को निकालना होता था उसे हम लोग न्यूमरेटर में रखते थे, और जिसका वैल्यू हम लोग के पास पता होता था उसे हम लोग डिनोमिनेटर में और उसके वैल्यू से मल्टीप्लाई करते थे, तो इंटू हम लोग वैल्यू करते थे, तो ये हम लोग के पास आ जाता था ना। देखिए तो वर्क ओवरहेड को हम लोग कितना माने कि 100% है, और यहाँ पे 175% क्या दे रखा हुआ था, तो हम लोग के पास दे रखा था लेबर कॉस्ट, और लेबर कॉस्ट के बदले हम लोग के पास एक्सपेंस लेबर कॉस्ट जो हम लोग के पास दे रखा हुआ था, तो इससे हम लोग वर्क या फैक्ट्री ओवरहेड निकाल लिए। अब ये ऐड करने के बाद जो हम लोग के पास आता था तो वो उसे हम लोग क्या बोलते थे, इसे हम लोग बोलते थे ग्रॉस वर्क कॉस्ट या फैक्ट्री कॉस्ट बोलते थे। इसमें हम लोग ऐड करते थे ओपनिंग स्टॉक ऑफ WIP को हम लोग ऐड करते थे, और माइनस क्या करते थे, तो हम लोग माइनस करते थे क्लोजिंग स्टॉक ऑफ WIP। तो माइनस हम लोग क्लोजिंग स्टॉक करते थे। तो चलिए देख लेते हैं कितना कितना है, तो 10,500 और यहाँ 14,500, तो ये आ गया 10,500, इसमें से माइनस करेंगे 14,500, तो ये हम लोग के पास जो आ गया तो वो क्या आ गया, तो ये हम लोग के पास।
फैक्ट्री या वर्क कॉस्ट हम लोग के पास आ गया। और यहाँ पे सम्स में आगे तो हम लोग के पास क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट भी नहीं है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ये नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस भी नहीं दे रखा हुआ है जो प्रोडक्शन से रिलेटेड हो, एंड उसके बाद हम लोग के पास प्राइमरी पैकिंग भी नहीं है, और उसके बाद मिसलेनियस इनकम भी नहीं है। तो यही जो हम लोग का हो जाएगा अमाउंट, यही क्या हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो ये हम लोग के पास कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो जाएगा। फिर जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा तो उसमें हम लोग क्या करते थे, उसमें हम लोग फिनिश गुड्स का एडजस्टमेंट करते तो हम लोग के पास क्या आ जाता था, तो हम लोग के पास ये जैसा आ जाता था। तो यहाँ पे plus opening stock of finish goods करेंगे, फिर इसमें से माइनस करेंगे closing stock of finish goods. तो क्लोजिंग स्टॉक को हम लोग माइनस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कितना दे रखा है। तो यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक दे रखा है seventeen thousand five six hundred, तो ये आ जाएगा सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, और क्लोजिंग है नाइनटीन थाउजेंड, तो यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन थाउजेंड। तो ये करने के बाद जो हम लोग का अमाउंट आता था वो क्या आता था, तो ये हम लोग के पास आता था सी ओ जी एस, और यहाँ पे सम्स में सी ओ जी एस कितना बोला, तो ये हम लोग को बोला फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, तो ये आ जाएगा फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का, ठीक है। तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का। इसके बाद हम लोग के पास एक्सपेंस था, सेलिंग एक्सपेंस था, उसके बाद यहाँ पे जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस है, तो यहाँ पे ऐड करेंगे सेलिंग एक्सपेंस और ऐड करेंगे जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, जो कितना कितना दे रखा हुआ है, तो ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है three five double zero and two five double zero, ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है। आगे सबसे में सेल्स फॉर द मंथ दे रखा हुआ है, तो ये हम लोग सबसे पहले जो आ जाएगा ये आ जाएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, और इसमें हम लोग ऐड करेंगे प्रॉफिट, तो हम लोग के पास क्या आ जाएगा, तो ये हम लोग के पास अमाउंट जो आएगा वो आ जाएगा सेल्स का। तो सेल्स हम लोग के पास सबसे दे रखा हुआ है जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, तो यहाँ पे हम लोग का आ गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। तो यहाँ तो आप लोग कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, और कॉस्ट ऑफ सेल तो हम लोग निकाल सकते हैं ना, क्योंकि हम लोग के पास सी ओ दे रखा हुआ था। तो सी ओ जैसे फिफ्टी सिक्स थाउजेंड जिसमें थ्री फाइव डबल जीरो ऐड होगा plus two five double zero हम लोग के पास ऐड हुआ, तो ये हम लोग के पास कितना आ जाएगा, तो सिक्सटी टू थाउजेंड का हम लोग के पास कॉस्ट ऑफ सेल आ गया था। और यहाँ पे प्रॉफिट सेल हम लोग के पास कितना दे रखा था, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, तो माइनस करेंगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो हम लोग के पास ये जो है थर्टीन थाउजेंड, ये थर्टीन थाउजेंड हम लोग का क्या आ जाएगा, तो ये हम लोग के पास थर्टीन थाउजेंड प्रॉफिट आ जाएगा। तो यहाँ तो आप लोग को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए हम लोग के पास सी ओ जी एस दे रखा हुआ है, सी ओ जी एस हम लोग के पास कितना दे रखा हुआ है, तो ये हम लोग के पास दे रखा हुआ है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। इसमें क्लोजिंग स्टॉक माइनस करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या अमाउंट होना चाहिए, यहाँ पे मान लेते हैं कि कुछ भी अमाउंट होगा, एक्स होगा या कुछ भी होगा, तो यहाँ पे जो भी अमाउंट होगा उसमें हम लोग क्या क्या करेंगे, seventy thousand six hundred add करते और माइनस करते नाइन्टी थाउजेंड, तो हम लोग के पास कितना आ जाता, तो ये आ जाता फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। तो हम लोग को बैक कैलकुलेशन करना होगा, तो बैक कैलकुलेशन में क्या करना होगा, तो जो हम लोग के पास नीचे का अमाउंट रखा फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, उसमें जो नाइनटीन थाउजेंड यहाँ पे माइनस होता तो उसे हम लोग बैक कैलकुलेशन करेंगे तो क्या करेंगे, इसे हम लोग ऐड करेंगे तो प्लस नाइनटीन थाउजेंड हो जाएगा, और जो हम लोग का यहाँ प्लस होता है seventeen seventeen thousand and six hundred, तो उसे हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो माइनस हो जाएगा सेवनटीन एंड सिक्स हंड्रेड, तो ये हम लोग के पास आ जाएगा कितना, तो ये आ जाएगा फिफ्टी सेवन एंड फोर हंड्रेड। ये कैसे आया, तो इसमें से देखिए फिफ्टी सेवन फोर हंड्रेड में से हम लोग अगर ऐड करेंगे सेवनटीन थाउजेंड एंड सिक्स हंड्रेड और माइनस करेंगे नाइनटीन थाउजेंड, तो ये हम लोग के पास फिफ्टी सिक्स थाउजेंड आ गया ना। तो ये हम लोग बैक कैलकुलेशन के थ्रू गए थे। अब यहाँ पे तो हम लोग का आ गया। अब इसके ऊपर वाले बैक कैलकुलेशन हम लोग को जाना है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो 57,400 आया उसमें 14,500 माइनस ना करके उसे क्या करेंगे, प्लस करेंगे, क्योंकि बैक कैलकुलेशन करें तो प्लस 14,500 और उसमें जो प्लस होता है 10,500 उसे हम लोग माइनस करेंगे तो माइनस 10,500, तो ये हम लोग के पास कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 61,400। तो ये हम लोग के पास ग्रॉस वर्क कॉस्ट आ गया। और यहाँ पे फैक्ट्री ओवरहेड हम लोग को दे रखा हुआ था, निकाले थे हम लोग 10,000, तो 10,000 को इसमें से अगर माइनस करते हैं हम लोग तो ये हम लोग के पास कितना आ जाएगा, तो ये हम लोग के पास आ जाएगा 51,400। ये भी हम लोग बैक कैलकुलेशन से निकाले हैं तो 51,400 आ गया। अब 51,400 हम लोग के पास क्या आ गया, प्राइम कॉस्ट आ गया, और प्राइम कॉस्ट में से डायरेक्ट लेबर कॉस्ट हम लोग को 17,500 दे रखा हुआ है, तो बचा हुआ जो भी अमाउंट होगा, जो भी हम लोग का बचा हुआ अमाउंट होगा वो क्या चीज़ में होगा, तो ये वो हम लोग का क्या हो जाएगा, रॉ मटेरियल कंज्यूम। तो इस केस में हम लोग का रॉ मटेरियल कंज्यूम कितना हो जाएगा, तो ये हम लोग के पास हो जाएगा 51,400 में से माइनस करेंगे फिर से बैक कैलकुलेशन करने टाइम में, तो ये हम लोग के पास आ गया 33,900, ये आ गया रॉ मटेरियल कंज्यूम। जो रॉ मटेरियल कंज्यूम यहाँ पे आ गया 33,900, उसमें फिर से हम लोग बैक बैक कैलकुलेशन में जाएंगे तो हम लोग का क्या निकल के आ जाएगा, परचेज निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे 10,600 को माइनस करेंगे, क्योंकि ये माइनस सॉरी माइनस का था तो हम लोग इसे प्लस करेंगे और माइनस क्या करेंगे, तो माइनस करेंगे हम लोग 8,000, तो हम लोग के पास जो आ गया 36,500, ये आ गया परचेज का अमाउंट। और इसी के साथ ये हम लोग का कैलकुलेशन भी ये सम्स भी कंप्लीट हो गया। एक बार बस चेक कर लेता हूँ, 8,000 प्लस 36,500 माइनस 10,600, तो ये हम लोग के पास आ गया 33,900। और इसी के साथ ये सम्स भी हम लोग का कंप्लीट हो गया, जो हम लोग के पास क्या था, क्वेश्चन नंबर 1।